Hello friends, welcome back to my happy place my terrace garden. मैं शिल्पा भोपाल से। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ गार्डनिंग में व्यस्त और मस्त ही होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ अपने जो मैं किचन वेस्ट कंपोस्ट बनाती हूँ उसकी पूरी ही प्रोसेस, किस रोटेशन में मैं किचन वेस्ट कंपोस्ट बनाती हूँ वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। क्योंकि हमारे हम जो गार्डनर्स हैं, हमारे हमारे गार्डन में किचन वेस्ट कंपोस्ट का एक मेन रोल होता है और उसी से हमारे जो प्लांट्स हैं वो इतने ज़्यादा हेल्दी और इतने अच्छे बने रहते हैं। तो इसके लिए मेरी जो कंटिन्यूस प्रोसेस है वो चलती ही रहती है, क्योंकि सिर्फ एक इसमें बनाने से हमारा काम नहीं चलता, तो हमको कंटिन्यूसली बहुत सारा बनाते ही रहना रहता है। तो देखिए, मैंने ये मेरा सबसे पहला पहली बकेट है जिस जो बनके अभी रेडी हो गई है, तो वो मैंने अभी निकाल ली है। और मैं इसको मैंने हल्की सी धूप, अभी सुबह सुबह के बज रहे हैं छः सवा छः बजे हैं, तो मैंने इनको अभी बहुत ही हल्की सी धूप भी नहीं निकली है, हवाएं चल रही हैं बस। तो मैंने इनको यहाँ पे अच्छे से फैला दिया है ताकि इसमें हवा लग जाए, क्योंकि हम ज़्यादा धूप दिखाएंगे तो उसके माइक्रोब्स जो हैं वो मर जाते हैं, तो हमें धूप में इन्हें नहीं डालना है। इसके बाद देखिए मेरी ये सेकेंड बकेट है जो पूरी तरीके से भरी हुई है ये भी, और ये भी ऑलमोस्ट रेडी है, बस थोड़ी सी मॉइस्ट है, तो इसको भी मैं अच्छे से फैला दूंगी, क्योंकि मेरे यहाँ पे एक टाइम पे बहुत सारे बकेट्स में मैं रोटेशन में बनाती ही रहती हूँ प्लांट्स ज़्यादा होने के कारण, और मैं डाल अपने प्लांट्स में ज़्यादा से ज़्यादा किचन वेस्ट अप्लाई वेस्ट ही कंपोस्ट ही अप्लाई करती हूँ। तो देखिए ये मेरे जो दो ट्वेंटी ट्वेंटी लीटर्स वाले बकेट हैं वो पूरे मैंने खाली कर लिए। इसके बाद मेरे पास ऐसे कुछ ये मिल्क क्रेट्स भी हैं, तो इनमें की देखिए मैंने यहाँ पर ये निकाल के रख दी है, ये भी आप देख सकते हो ऑलमोस्ट बन गई है, लेकिन मैं अभी इनको यूज़ नहीं करूंगी जो मैंने पहले निकाली है, मैं उनको थोड़ा सा हवा दिखा के सारे प्लांट्स में एक एक दो दो मुट्ठी डाल दूंगी। और ये वाली जो मेरी कंपोस्ट है आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा थोड़ा सा अभी डिकम्पोज होना बाकी है, तो मैं इनको फिर से इन्हीं टब में भर के रख दूंगी और ये मैं ये मैं दस पंद्रह दिन इनको रखे रहने दूंगी। क्योंकि देखिए जब तक हम ना, सबसे मेन चीज़ है कॉम्पोस्टिंग की कि हमको वो कॉम्पोस्ट को थोड़ा थोड़ा हमें हिलाते ही रहना पड़ेगा। अगर हम कॉम्पोस्ट को थोड़ा हिलाएंगे नहीं, उसमें एयरेशन नहीं होगा, तो उसकी जो प्रोसेस है वो बहुत स्लो हो जाएगी और उसमें बहुत वेटनेस भी रहती है। अगर हम उसको प्रॉपरली हिलाते रहेंगे तो उसमें का जो ये वेटनेस जिसका सब लोग बोलते हैं कि बहुत गीला गीला सा लगता है, तो वो कभी भी आपको गीला नहीं लगेगा। हाँ, एक बार थोड़ी सी आपको पंद्रह बीस दिन में मेहनत ज़रूर लगेगी कि आपको इनको निकाल के हिलाना पड़ेगा, लेकिन मैं तो इसको पंद्रह बीस पच्चीस दिन में एक बार ये सारा काम कर ही लेती हूँ। और ये वाला देखिए, ये वाला जो मेरा बकेट है ये उससे भी ज़्यादा नया है, तो इसमें और भी ज़्यादा सेमी डिकम्पोज हुआ है इसमें। तो ये मैं और ये जो है ये बिल्कुल ही ताज़ा है जो मैं अभी अभी मैंने बनाया है। तो ऐसी मेरी पूरी साइकिल चलती रहती है। अब मैं जो मैंने सबसे पहले वाला निकाला था उसको मैं प्लांट्स में यूज़ कर लूँगी, और जो उसके बाद जो मेरा पंद्रह बीस दस पंद्रह दिन बाद ये डिकम्पोज होने जैसा है तो मैं इसको फिर से भर के टब में रख दूंगी। ऐसे करते करते मैं जो पहले की बकेट थी उसमें ही एक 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 करके इनको भरती चली जाऊंगी। तो इस इस तरीके से क्या होता है, हमारी कंपोस्ट को हवा भी लग जाती है, एयरेशन भी हो जाता है, और जो डिकम्पोजिशन की प्रोसेस है वो भी फास्ट हो जाती है। तो आप देख सकते हैं ये मेरा जो सेमी डिकम्पोज वाला था, ये मैं अब इसको इस तरीके से अच्छे से एक दो बार मैंने हिला लिया है।
और हिला के मैं इसको फिर से अपने बकेट्स में भर दूंगी। पहले टब में भर दूंगी और ये जो नया वाला है इनको मैं बकेट्स में भर दूंगी। तो इस तरीके से हमारी जो कंपोस्ट है वो बनती ही रहेगी। और आपको देख के ऐसा लग रहा होगा कि इसमें बहुत मेहनत है, पर कोई मेहनत वाली बात नहीं है। हम पंद्रह बीस दिन में एक दिन अगर टाइम निकाल लेते हैं तो ये पूरी मेरी साइकिल जो है, ये पूरा रोटेशन जो है वो मेरा कंप्लीट हो जाता है। और मुझे, मैं आपको बता नहीं सकती कि मुझे किचन वेस्ट कंपोस्ट बनाने में कितना ज़्यादा मज़ा आता है। जब वो फाइनल प्रोडक्ट तैयार होता है ना किचन वेस्ट का, तो बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि हमने हमारे घर के वेस्ट को इतने अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ कर लिया, जो कि हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। इसी तरीके से मैं लीफ मोल्ड भी कंटिन्यूसली बनाती ही रहती हूँ। किसी और वीडियो में आप लोगों के साथ मैं लीफ मोल्ड का भी पूरा प्रोसेस आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी पूरा अपडेट के साथ। तो ये देखिए, मैंने जो ये अभी ताज़ी ताज़ी थी, जो हाफ कंपोज डिकम्पोज हो चुकी थी, वो मैंने सारी ही अपने क्रेट्स में भर दी है। और इसके बाद इससे जो कम कम डिकम्पोज वाली थी वो मैं अब इसमें भर दूंगी। और ये देखिए, अभी ये मैं बिल्कुल फ्रेश बनाना स्टार्ट करूंगी, क्योंकि ये मेरी अब दोनों बाल्टियाँ जो हैं वो खाली हो गई हैं। तो इसके लिए ये जो मेरे हैं ये सारे गार्डन से निकले हुए ही वेस्ट है, जो मैं झाड़ू लगाती हूँ और गार्डन का पूरा गार्डन की ही धूल मिट्टी है, और जो हमारे गार्डन के पेड़ पौधे पत्तियाँ निकलती हैं वो मैं एक इसमें जमा करते जाती हूँ। तो ये इसको मैं सबसे पहले नीचे बिछा लूँगी, एक लेयर मैं इसकी डाल दूंगी, और फिर इसके बाद मैं जो है इसके ऊपर हमारा जो किचन वेस्ट कंपोस्ट रहता है वो डालूंगी। ये देखिए, इस तरीके से डालने से हमारा जो वेस्ट है वो बहुत ज़्यादा डिकम कंपोस्ट जो है वो गीला गीला भी नहीं रहता। ज़्यादातर लोगों की यही शिकायत आती है कि हमारा जो किचन वेस्ट कंपोस्ट है वो इतना गीला क्यों रहता है। तो आप इसमें एक लेयर मिट्टी की भी मिला सकते हैं अगर आप बिगनर्स हैं तो। और बिगनर्स तो क्या, अब तो मैं भी, जैसे अभी तो मेरे पास ये है तो मैं इसको लीफ मोल्ड में भी यूज़ कर लेती हूँ, लेकिन मैं अब मैंने अब से पहले तो नहीं करती थी, लेकिन अब मैंने ये अभी अभी ही ये स्टार्ट किया है कि मैं अपने किचन वेस्ट कंपोस्ट में एक लेयर जो है वो मैं, ये तो देखिए अभी मेरे पास ये कंपोस्ट बनी हुई थी तो मैंने एक लेयर ये कंपोस्ट की डाल दी, पर अगर आपके पास नहीं बनी हुई है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप थोड़े से मट्ठे का पानी डाल देंगे या गुड़ का पानी डाल देंगे तो उससे भी आपके जो माइक्रोब्स हैं वो मल्टीप्लाई हो जाएंगे। इसके बाद देखिए मैंने एक लेयर फिर से इसमें सूखे इसकी डाल दी, लेकिन जो मैं, जैसा कि मैं आप लोगों को बता रही थी कि आजकल मैंने आ, मैंने अपने जो मेरे गार्डन में है वो, क्योंकि विंटर्स में हमारे पास इतने ज़्यादा प्लांट्स हो जाते हैं विंटर्स के टाइम पे, और सारे ही सीजनल प्लांट्स होते हैं, हम उन्हें बहुत ही अच्छे एनरिच सॉइल में हम उनको लगाते हैं, तो दो महीने में उनका जो न्यूट्रिशन है, दो से तीन महीने में वो इतना सॉइल का ख़त्म नहीं होता। और अभी मेरे पास इतनी ज़्यादा सॉइल इकट्ठा हो गई, और ये सॉइल तो क्या है, इसमें मैक्सिमम पार्ट हमारा कंपोस्ट का ही रहता है, जो सीजनल प्लांट्स रहते हैं वो। तो मैं अब आजकल मैंने क्या करना स्टार्ट किया है कि मैं एक लेयर इसके ऊपर पूरी सॉइल की डाल देती हूँ। इसी इससे क्या होगा कि मेरे जो गार्डन की सॉइल है वो मेरी सॉइल भी यूज़ हो जाएगी और मेरे कंपोस्ट भी रेडी होते जाएगा, क्योंकि ये इतनी सारी सॉइल फिर रखने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो मैं अब कंपोस्टिंग करते टाइम ये देखिए, जैसे कि ये पुराने विंटर प्लांट्स थे तो इनकी जो सॉइल रहती है उसकी एक लेयर मैं इसके ऊपर बिछा देती हूँ, क्योंकि अल्टीमेटली यूज़ तो ये हमारे प्लांट्स में ही होना है। पहले मैं बिल्कुल सिर्फ लीव्स और किचन वेस्ट की ही बनाती थी, लेकिन अब मैं इसमें सॉइल का एक लेयर यूज़ करने लग गई हूँ, जिससे कि मेरे सॉइल भी यूज़ में आ जाती है और किचन वेस्ट भी बहुत जल्दी बन जाती है। ये मैंने अभी पिछले पंद्रह बीस दिनों से ही स्टार्ट किया है ऐसा करना। तो इससे सारी ही मेरी सॉइल जो, और जब हम विंटर के मिट्टी बनाते हैं, जब मैं विंटर की सॉइल बनाती हूँ तो उसमें मेरा जो मेजर पार्ट रहता है वो मेरा किचन वेस्ट कंपोस्ट का ही रहता है। तो उसमें दोनों ही चीज़ें हमें मिल जाएंगी, सॉइल भी मिल जाएगा और किचन वेस्ट कंपोस्ट भी हमको मिल जाएगा। तो इस तरीके से ये सारे ही जो चीज़ें, ये देखिए मैंने पूरा जो झाड़ती हूँ उसकी भी धूल मिट्टी इसमें रहती है, वो भी हमें फेंकनी नहीं होती। हमारे गार्डन की जो भी हमारी डस्ट रहती है उसमें भी हमारे बहुत सारे माइक्रोब्स रहते हैं जो हमारे कंपोस्टिंग के लिए हमें बेनिफिशियल होते हैं। तो ये हमें कभी भी फेंकना नहीं है, ये भी हमको एक इसमें कंपोस्ट बिन में ही जमा करते जाना है। तो आखिरी में मैंने जो बची हुई कंपोस्ट थी वो पूरी भर के रखना स्टार्ट कर दिया है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि रोटेशन में मेरा जो सबसे पहले वाला जो फुल्ली मेरा डिकम्पोज हो गया था मेरा किचन वेस्ट, उसको मैंने, वो मेरे लिए रेडी है प्लांट्स में डालने के लिए। और जो जो जैसे जैसे खाली होते गए उस तरीके से मैंने एक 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 को शिफ्ट करती गई हूँ, वो दूसरे इसमें मैं शिफ्ट करती गई हूँ पॉट्स में। तो अल्टीमेटली मेरी फिर से पूरी जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो गई है। ये देखिए मेरे ये सारे ही फिर से बनने बन के मैंने ये रख दिए हैं। ये दोनों मेरे आठ आठ से दस दिन में ये दोनों ही मेरे तैयार हो जाएंगे। और ये जो मेरे बाल्टियाँ हैं ये भी मेरी पंद्रह बीस दिन में तैयार हो जाएंगे। तो ऐसे हमारे यहाँ पे कंटिन्यूस सप्लाई इसका हमको मिलता रहता है। और ये मेरा सबसे लेटेस्ट वाला है, तो ये भी एक दो दिन में, दो चार दिन में अभी पूरा भर जाएगा, क्योंकि हमारे घर में इतने ज़्यादा वेजिटेबल पील्स और फ्रूट पील्स निकलते ही हैं डेली बेसिस पे कि हमारे यहाँ पे किचन वेस्ट कंपोस्ट की तो हमको कभी कमी होती ही नहीं है। तो बस इसी तरीके से मैं ये सारे ही इकट्ठा करके एक जगह पे रख देती हूँ। और अभी बारिश भी स्टार्ट होने वाली है, अभी तो टाइम है हमारे यहाँ पे, अभी शुरू नहीं हुई है, लेकिन उसके पहले आप लोग भी ये सारे कंपोस्टिंग के पूरे काम अपने निपटा लीजिए। और देखिए जैसे मैंने लीफ मोल्ड का बताया था, तो ये मेरे सारे ही बोरियों में मेरी लीफ मोल्ड भरी रखी हुई है। इसका मैं आप लोगों को अलग से अपडेट दूंगी। लीफ मोल्ड हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है और फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे तैयार हो जाती है, हमें कुछ भी नहीं करना पड़ता। बस ये है कि इसका टाइम टेकिंग प्रोसेस रहती है, तो टाइम इसमें थोड़ा ज़्यादा लगता है। देखिए ये भी पूरी बोरी भरी पड़ी है और ये तो मेरी पचपन साठ किलो वाली बोरी है, वो पोहे वाली जो बड़ी सी बोरी आती है, ये भी टोटली पूरी मेरी जो है ये लीफ से ही है, इसमें कुछ भी नहीं है, सिर्फ लीव्स ही लीव्स हैं। तो ये हमारे प्लांट्स के लिए अभी अब बारिश के बाद जब हम प्लांट्स सारे ही प्लांट्स में अप्लाई करेंगे और विंटर प्लांट्स तैयार करेंगे उनकी सॉइल, तो उस टाइम पे ये हमारे प्लांट्स के लिए बिल्कुल बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हमको तैयार रहेगी। और मैं आप लोगों को ये एक ड्रम दिखा दूँ, इस ड्रम में भी मेरा सिर्फ मैंने ऊपर अभी एक लेयर सॉइल की डाली, अदरवाइज़ ये जो मेरा पूरा का पूरा ड्रम है इसमें कुछ भी नहीं है, पूरी तरीके से इसमें लीव्स ही लीव्स हैं। और जितने भी मेरे विंटर के जो भी प्लांट्स निकले थे वो सारे हैं इसके अंदर। तो नीचे से बहुत अच्छी तरीके से डिकम्पोज होगी, तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में अभी मेरे पास कंपोस्ट जो है वो रेडी हो गई है। अभी आखिरी में देखिए सिर्फ ये मेरा ये बच गया है, तो इसको मैं अभी थोड़ी देर दस एक मिनट धूप दिखा के इनको सारे प्लांट्स में अप्लाई कर दूँ। और फिर ये देखिए, ये मेरा हमारी छत पे एक छोटा सा रूम है, तो इसी में मैं अपने सारे जितने भी मेरे एक्स्ट्रा पॉट्स रहते हैं ये वो सारे मैं इसी में रख देती हूँ और जो भी फर्टिलाइज़र्स वगैरह रहते हैं वो इसमें मैं रख देती हूँ मेरे। तो मैं अभी इसी में ही बारिश के दिनों में अपनी पूरी जितनी भी बाहर जो किचन वेस्ट कंपोस्ट रखी हुई है वो सारी मैं ला के इसके अंदर रख देने वाली हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज़ बारिशों में भी हमारी किचन वेस्ट कंपोस्ट जो है वो पूरी गीली होकर ख़राब हो जाएगी। तो आप भी अगर आपके यहाँ पर ऐसी कोई एरिया हो जहाँ पर आपकी बारिश नहीं लगती हो तो आप भी अपनी कंपोस्ट को अभी ऐसी किसी एरिया में रख दीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा जब एक्सट्रीम बारिशें होती हैं तब तो हमारी कंपोस्ट गीली हो ही जाती है। तो बस फ्रेंड्स, आज के मेरे वीडियो में इतना ही था। अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा। जल्द ही किसी नए वीडियो में आप लोगों के साथ मुलाकात होगी, तब तक के लिए bye, take care, happy gardening.